नमस्कार दोस्तों मेरनामद देवसलोनिया और आज में दुबार आप से विके सामने एक बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर रहा हूँ आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों बताऊंगा कि आप ना प्रीमियर प्रोग के अंदर जो ट्रांजिशन्स है जैसे ये वाली ट्रांजिशन आप कैसे लगा सकते हो या कोई और ट्रांजिशन आपको अपने प्रीमियर प्रोग अंदर लगानी है तो कोई पेज बलटने वाली ट्रांजिशन आपको लगानी है जो सारी की सारी जितनी वी ट्रांजिशन होती है वो सारी आप कैसे लगा सकते हैं आज इस वीडियो के अंदर में आपको पूरा बताऊंगा स्टेब बाए स्टेब तो वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग है अब्य हमें laptop की screen पे आगें जहां पे आप्पी ट्रानजीशन अप्लाई करनी है तो अब हुआ इस वीडियो को जिय Montgomery पे अपने जीर हो को प Harry उपन करी है जो उपने लिगों को फार्फ कर दी है और इस वीडियोगा आपको transitions पे जो आप करोगे तो आपकी जो default transition है वो लग जाएगी तो मेरी यहाँ पर cross dissolve जो है वो लगी हुई है cross dissolve का आप सभी को पता होगा तो यह अभी यह देखिए यह मेरी simple वाली transition लगी हुई है अभी यहाँ पर तो आपको अगर यह change करनी है तो आपको यहाँ effects में जाना है effects में जैसे जाओगे तो आपको यहाँ पर column create हो जाएगा transitions का तो और इसके अंदर आपको यहाँ पर video transition में जाना है और अगर आपको यहाँ पर column नहीं आता है या यहाँ पर भी नहीं है effect का column तो आपको windows में जाना है workspace में जाके यहाँ पर आपको effects मिलेगा आपको इसके उपर click करना है तो आपको यह आ जाएगा उसके आद यहाँ आपको video transition में जाना है यहाँ पर आपकी different different transitions है जैए आपको अगर apply करनी जैसे zoom की है तो आपको अगर zoom करने वाले transition लगानी है तो आपको simply यहाँ पर लाके छोड़ देना इसको और उसके बाद देखिया आपकी transitions ऐसे लग जाएगी इसके उपर उसके लावा यहाँ पर और बहुत सारी transitions हैं जैसे iris है या फिर और उसके लावा wipe है page seal peel वाली है page peel की जो page बंद होता या फिर page जैसे पलटते हैं वह ऐसे वाली transition है आप इसको भी देख सकते हो अब आप इसको अगर चलाओगे तो आप देखें ऐसे page पलटने जैसे तरीका आता है उसके लावा यहाँ पर दूसरा भी है page पलटने एक और तरीका यह वाली transitions भी है जो आपको साधी के कार्डों पर देखने को मिलती है उसके लावा यहाँ पर आपकी dip black जो आपकी black होके white हो जाता है वाली आपने देखे होगी एक normal सा gesture आता है यह वाली आपकी dip black है आप यहाँ से जो भी transition चाहों वो लगा सकते हो और उसके लावा अगर आपको यह set करने है default पर तो आपको इसके उपर ले जाएगे right click करना है set selected as default transition कर देना है उसके बाद जब आपकी default transition हो जाएगी इसके बाद जब आप यहाँ पर कहीं पर भी transition लगा होगे मालो मैंने यह transition अपने delete कर दियो और मेरे को यहाँ पर transition लगानी भी फिलाल आप देख लीजिए पहले यह बिल्कुल plane है यहाँ पर कोई transition नहीं है अगि मेरे को यहाँ पर default transition कर दूँगा उसके बाद आप देख सकते हैं इसके उपर transition लग गई डिप ब्लैक वाली तो ऐसे करके आप इस पर transition लगा सकते हो यह premier pro के अंदर कुछ features हैं जो बहुत ही ज़्यादा अच्छे मेरे को लगे आप लोगो सारे step समझ आए होंगे और अगर step समझ आए तो वीडियो को सबसे पहले like कर देना चैनल को subscribe कर लेना क्योंकि हम ऐसी interesting वीडियोज अपने चैनल पर लाते हैं उसके अलावा अगर आपको कोई step समझ नहीं आया है तो आप हमें इसे कमेंट कर सकते हो और उसके अलावा अगर आपकी और कोई query है तो आप हमें कमेंट कीजिए हम आपकी help करने ही पूरी-पूरी